Hello mere pyare pyare dosto, तो कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। और आज है संडे, तो ये है संडे का ब्लॉग और आज ही है मदर्स डे। तो आप सभी माओ को मेरी तरफ से HAPPY MOTHER'S DAY, क्योंकि ये मदर्स डे का ही दिन था। और यहाँ पे मैं कर रही थी आ, सब मतलब पनीर की सब्ज़ी बना रही थी, तो उसी की प्याज व्याज कटिंग कर रही थी, लहसुन अदरक यही सब काट कर काट मतलब काट रही थी। और नहाना धोआना झाड़ू पोछा सारे काम हो गए हैं, कपड़े सब कुछ धुल गया है और पूजा पाठ सब करके उसके बाद में आज मैंने आफ्टरनून से ब्लॉग स्टार्ट किया है। लगभग मतलब साढ़े ग्यारह का टाइम ये हो रहा है। और सबका ब्रेकफास्ट वही मतलब कुछ कुछ खा लिया है और खाना साढ़े ग्यारह बज रहा है, तो वही फटाफट से बना रही थी कि भूख भी लगी थी, क्योंकि आज क्लीनिंग का काम ज़्यादा हो जाता है इसीलिए। तो यहाँ पे प्याज काट लिया था मैंने, अदरक लहसुन भी, लहसुन छीलने में थोड़ा टाइम लगता है तो पानी में डाल दिया था मैंने। और ये देखिए आरोही के पापा उसको कैसे खिला मतलब कैसे उसके उसके साथ खेल रहे हैं। और यहाँ पे ये सब्जियाँ कुछ लेके आए थे, वही देख आ, मतलब मैं दिखा रही हूँ कि वही थोड़े थोड़े सब्जी लेके आए थे क्योंकि फिर सूख जाता है। और ये सारे सब्जी रेडी है। कढ़ाई पनीर बना रही हूँ, पनीर का ही है तो मतलब ये मटर पनीर उतना खाते नहीं है, शाही पनीर या कढ़ाई पनीर कुछ भी बना लीजिए। तो वही तो मैंने कहा चलो, मुझे कढ़ाई पनीर अच्छी लगती है शाही पनीर से ज़्यादा। तो ये पनीर है, फ्रेश पनीर है, बहुत ही अच्छा पनीर मिलता है यहाँ पे, कोई डेयरी है ना वहाँ पे, तो वहीं से लेके आए थे। और ये मैंगो है, मतलब सीज़न आ चुका है, पहले नहीं ला रहे थे ना कि काफ़ी खट्टा लग रहा था, लेकिन अब थोड़ा थोड़ा मीठा लग रहा है क्योंकि बारिश होने लगी है ना इसलिए। तो सब्जियां तो मैंने काट के रख लिया था, उसके बाद में मतलब टमाटर अदरक लहसुन ये सब काट लिया था, सब कुछ रेडी कर लिया था। उसके बाद में पनीर को काट रही हूँ मैं, सारे को पनीर भी काट लिया क्योंकि आर थोड़ा पनीर ज़्यादा लेना पड़ता है हम लोगों को, नहीं तो ज़्यादा, क्योंकि आरोही ना कच्चा भी खाती है और फ्राई करके भी खाती है। जैसे कि मैं इसमें डालती हूँ हल्दी और थोड़ा मिर्च और लेमन और नमक डाल के इसको ना फ्राई करती हूँ, थोड़ी देर के लिए फ्राई करती हूँ। एक तरफ से रोस्ट करने के बाद ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। लेमन डालने डालने के बाद ना बहुत टेस्टी लगता है, मैं हम लोग भी खाते हैं। तो ये देखिए हल्दी नमक मैंने डाल दिया और इसको अच्छे से मिक्स करके हाथ हाथों से ही मिक्स कर ली हूँ मैं, क्योंकि फिर चम्मच से अच्छा से मिक्स नहीं होगा। और यहाँ पे कढ़ाई मैंने चढ़ा दिया है, तो पहले पनीर को फ्राई करूँगी, दो बार में करूँगी क्योंकि ज़्यादा हो जाएगा। और ये मतलब चिपकता भी नहीं है, ये ये वाला पनीर ना बिल्कुल चिपकता भी नहीं है, बहुत ही अच्छे से इजली निकल गया था, नहीं तो मुझे लग, डर लगता है कि कहीं चिपक जाएगा। लेकिन ये वाली कढ़ाई ना बहुत ही अच्छा है, इसमें कुछ भी नहीं चिपकता है। नॉन स्टिक से भी अच्छा है, क्योंकि नॉन स्टिक वाले में तो चिपक, मैं, मैं बनाती हूँ तो चिपक जाता है, पता नहीं क्यों ऐसा होता है। तो कहने के लिए नॉन स्टिक है। और ये देखिए दिखा रही हूँ कि कितना अच्छा लग रहा है ना, कलर भी बहुत अच्छा आता है। और इससे ना पनीर में टेस्ट भी आ, अगर सेपरेट खाते हैं तो मतलब खाने में अगर मिलता है ना सब्जी में पनीर तो बहुत ही अच्छा उसका टेस्ट आता है। इसीलिए इसको थोड़ा सा ये सब नमक वमक डाल के फ्राई करने से। और ये मैं फ़ोरन की तैयारी कर रही हूँ। जैसे कि मसाले सबको पहले मैं भून के निकाल के और इसको ग्राइंड करना है, तो वही इसी उसी के लिए। तो यहाँ पे अदरक सॉरी जीरा और काली मिर्च, लौंग इलायची डाल दिया था मैंने फ़ोरन में। इन सबको मुझे पेस्ट बनाना है। और यहाँ पे डाल दिया है दस काजू, दस या ग्यारह यही काजू थे और बादाम थे, दोनों मिला के डाल दिया, मैंने गिनती नहीं किया था। और इसको भी थोड़ा सा तेल में भूनने के बाद में सारे प्याज, लहसुन, अदरक एक साथ ही डाल देंगे, क्योंकि इनको पकाना है बस। और पानी डाल के, नमक डाल के, मतलब इतना पकाना है कि बस ये थोड़ा सा मतलब सॉफ्ट हो जाए। और उसके बाद में इनका अच्छा सा एक पेस्ट बना लूँगी, मतलब पतला सा। और अभी आरोही चिल्ला रही है क्योंकि मॉर्निंग में ही वॉइस ओवर कर रही हूँ। आजकल ऐसा हो रहा है ना कि मैं मॉर्निंग में ही वॉइस ओवर कर रही हूँ, तो आरोही बहुत ज़्यादा चिल्ला रही है, उसकी आवाज़ आ रही है। तो यहाँ पे देखिए मैंने पानी डाल दिया है, नमक भी डाल दिया है। और अब इसको ढक के मतलब जब तक टमाटर और प्याज अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए और इसका जो कच्चापन है ना वो निकल ना जाए, तब तक इसको पकाऊंगी। और तब तक चलते हैं प्याज और शिमला मिर्च को क्यूब्स में काट लेते हैं। तो यहाँ पे हुआ क्या था ना कि आ, मेरे पास प्याज छोटे छोटे रह गए थे, दो तीन प्याज रह गए थे, तो इनको मार्केट मतलब बोला था मैंने, लेकिन ये भूल गए थे मार्केट से। सब सब सब्जियाँ तो लेके आ गए थे और आलू प्याज कहीं और से लाते हैं तो वो लाना भूल गए थे। तो मैंने कहा जो है उसी को काट लेते हैं, नहीं तो क्यूब्स वाले जो प्याज होते हैं ना वो बड़े बड़े होने चाहिए, तभी जाके अच्छे लगते हैं कढ़ाई पनीर में। तो वही एक शिमला मिर्च और दो प्याज को मैं काट लेती हूँ, क्योंकि मुझे ना मुझे कढ़ाई पनीर स्पेशली बहुत अच्छा लगता है। और ये देखिए कितना अच्छा से सब पक गया है, जो प्याज अदरक लहसुन ये सब था इसको अच्छा से पका लिया है, पानी भी सोख सोख लिया है। तो अब जब तक ये ठंडा नहीं होगा तब तक इसको पेस्ट नहीं बनाऊंगी, क्योंकि फिर मिक्सी से फेंक देगा कहीं ज़्यादा गर्म है तो बनाने के बाद में ना होता है ना कि बाहर निकल जाता है। तो वही इसीलिए जब तक वो ठंडा हो रहा था तो मैंने सोचा कि चलो चावल को धो लेते हैं, और इसी कढ़ाई में धो ले रही हूँ मैं, जो डंडी नहीं है इसका, इस मतलब बहुत सब काम में आ जाता है, सब्जियाँ भी धो लेती हूँ इसमें। तो एक तरफ मैं जीरा राइस भी बना रही हूँ और दूसरी तरफ पनीर की भी तैयारी कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैं फ्राई कर रही थी जो शिमला मिर्च और क्यूब्स में जो काटे थे ना प्याज, उसी को, और ज़्यादा नहीं इसको, हाँ मतलब फिफ्टी परसेंट ही इसमें रोस्ट करना है, भुनना है, उसके बाद में सब्जी में पकेगा। और थोड़ा सा इसको क्रंची क्रंची छोड़ना है, मतलब ज़्यादा पकाना नहीं होता है, हलवा नहीं बनाती हूँ मैं। और बहुत लोग अपने अपने तरीके से बनाते हैं, मेरे तरीके से आ, मतलब मैं अपने तरीके से शेयर कर रही हूँ कि मैं कैसे बनाती हूँ, आप लोग भी अलग अलग तरीके से बनाते होंगे। और यहाँ पे मैंने तेल डाल दिया है, बस अब ग्रेवी को मतलब मसाले भुनने का टाइम आ गया है। तो तेल में मैंने डाल दिया हल्दी और कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है, मतलब ऑरेंज ऑरेंज सा आता है। और उसके जस्ट डाल दिया मैंने जो मसाले ग्राइंड करके रखे थे वो, और इसको बहुत अच्छे से भुनना है, बहुत अच्छे से, मतलब आधे घंटे भी लग जाएंगे जब तक ये तेल सेपरेट ना हो जाए।
So hey guys, welcome back to my channel. आप सभी का अपने ही चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो अभी बज रहे हैं बारह, नाश्ता पानी हो चुका है हमारा। एक मिनट, सीटी चावल को बंद कर दो, चावल हो गया है, बन रहा है। अभी पनीर बन रही है और जीरा राइस बन गया है और नाश्ता पानी तो हो गया हमारा। आरोही को दूध पिलाना है बस। और आज बहुत ज़्यादा काम था, संडे था तो संडे को तो बहुत ही ज़्यादा सफा साफ सफाई के काम हो गया बहुत ज़्यादा। और मतलब कपड़े भी बहुत ज़्यादा हो गए थे, इसलिए लेट हो गया है। और ये मार्केट गए थे ना तो पनीर लाने के लिए, तो सामान भी लेने चले गए। तो मॉल दूर, मतलब दूर चले गए, सब्जी वाला मॉल है ना वहाँ पे चले गए मार्केट में, तो देर हो गया। और आरोही को लेके चले गए थे, तो आरोही के लिए परेशान करती है वो, तो सामान लेने नहीं देती है, तो इसके कारण बहुत ज़्यादा लेट हो गया। मेरा नाखून टूट रहा है तो वही देख रही हूँ नाखून। कपड़े धोने से होता है ना, कपड़े बहुत ज़्यादा मैं हाथ से ही धोती हूँ ना। और बाल धोया मैंने, संडे था तो बाल धोया है। और आज मैंने ये वाली कुर्ती डाली है, ये वाली कुर्ती है, इसमें ना वाइट कलर का पैंट है, लेकिन मैंने वाइट कलर का नहीं पहना है ना, इस लेगी भी पहन लिया है। क्योंकि पता है क्या है, वाइट कलर का पैंट फिर काम करने में नहीं बनता है, काम करूँगी तो फिर बहुत ज़्यादा गंदा हो जाएगा, बहुत ही बेकार लगता है। और खाना पीना बनाना है, सब काम है, घर में रहना है, तो इसीलिए ये डाल लिया है। हल्का है बिल्कुल, पतला है, तो ये अच्छा लगा मुझे, तो ये वाला डाल लिया है। और छत पे मुझे भी कपड़े फैलाने हैं, कपड़े धो के रख दिया है मैंने, क्योंकि इनका कपड़ा सूख रहा है, अभी नमिता का कपड़ा सूख रहा है, तो फिर मैं कपड़े डालूंगी। और ये देखिए हमारी तुलसी माता लग चुकी है, कितनी प्यारी लग रही है ना, बहुत ही अच्छा लग रहा है। मतलब सूख गया था, हम लोग गाँव गए थे ना तो पानी वानी के कारण सूख गया था, इसीलिए। तो चलिए अब मैं खाना वाना बना लेती हूँ, फिर इन लोगों को खिला देती हूँ। ब्लॉग में आप लोग बने रहिए।
तो इधर मैं मसाले भी भून रही थी, आ, मतलब देखा ही था कि मतलब मसाले भून रही हूँ इधर। और आरोही दूसरी तरफ रोने लगी, बहुत ही ज़्यादा रोने लगी कि मुझे सोना है, तो उसको मैं दूध पिला रही थी और वो काफ़ी चिल्ला रही थी, दूध नहीं पीती है ना, तो उसको मैं पटक के मतलब गोदी में ज़बरदस्ती पिला रही हूँ दूध। तो ये बात कर रहे थे घर पे किसी से, तो वही इनको मैंने कहा कि उस रूम में चले जाइए, नहीं तो बहुत ज़्यादा ये चिल्ला रही है। और उसके बाद मैं बोल रही कि मुझे सुला दो, तो उसी को सुला रही थी मैं कि चलो पहले उसको सुला देते हैं। और जब तक ये मसाले मतलब भून रहे थे, नहीं तो मसाले तो जल जाते, जब तक उसको सुलाने में लग गया दस पंद्रह मिनट का टाइम लग गया। तो यहाँ पे देखिए कितना अच्छे से मसाला भुन गया है।
मतलब बिल्कुल तेल अलग हो गया है और इतना सा मसाला, मतलब बहुत सारा मसाला था और भुनने के बाद में देखिए कितना सा हो गया, थोड़ा सा हो गया है और कलर भी काफ़ी अच्छा आया है। तो इसमें बस पनीर ऐड कर दूँगी और जो शिमला मिर्च और प्याज था उस सबको डाल के थोड़ा भून लूँगी। उसके बाद में थोड़ा सा इसमें पानी डालूँगी क्योंकि चावल के साथ खाना है, आप ऐसे भी छोड़ सकते हैं, पूरी पराठे के साथ खाना हो तो। और थोड़ा सा पानी डाल दिया मैंने ग्रेवी के लिए। और ये देखिए सब्जी बन के बिल्कुल रेडी है। तो अब खाना निकालते हैं क्योंकि भूख तो लगी ही थी और बज गया था बारह। तो मैं यहाँ पे सैलेड काट रही हूँ और उसमें नींबू निचोड़ दिया थोड़ा सा, नींबू था तो निचोड़ दिया है क्योंकि अच्छा लगता है, इनको बोलते हैं कि सैलेड में नींबू डाल दो थोड़ा अच्छा लगता है। और उसके बाद में काला नमक डाल दिया है। चल मैं कच्चा नमक बहुत कम ही खाती हूँ, जैसे वाइट वाला नमक होता है ऊपर से लेके खाना होता है तो मैं काला नमक खाती हूँ। और यहाँ पे खाना निकाल लिया है मैंने, इनके लिए पहले निकाल देती हूँ, उसके बाद मैं अपने लिए निकाल लूँगी। तो यहाँ पे हम सब खाना खा रहे हैं और आरोही तो देखा ही आप लोगों ने कि सो गई थी वो, तो इतनी जल्दी वो नहीं उठती है, दोपहर में कम से कम दो घंटे का नींद लेती है वो। और मैं टीवी भी देख रही थी, मोटू पतलू दे रहा था तो मैं वही देख रही थी क्योंकि आर्यन तो वही देखता है, पूरे दिन कार्टून लगा के बैठा रहता है, तो मैं भी उसके साथ कार्टून ही देखती हूँ, क्या कर सकते हैं, बच्चों के साथ ही बच्चों मतलब बच्चा बनना पड़ता है। और खाना वाना खाने के बाद में मैं आ गई थी कपड़े डालने छत पे, कपड़े धो के सुबह से ही रखा हुआ था, जगह नहीं था तो फिर भी मैंने साइड कर दिया था कपड़े, क्योंकि कपड़े इसी तरह रखा हुआ था। और बज गए थे बारह, मतलब लगभग एक बारह एक का टाइम था ये। तो ये देखिए साइड में जो कपड़ा किया है ना मैंने इधर समेट दिया था, क्योंकि मतलब इसका नमिता का कपड़ा सूख गया था, तो मैंने कहा कि चलो इधर साइड कर देते हैं और तब तक अपना कपड़ा डाल लेते हैं, क्योंकि मोटा मोटा कपड़ा था, जीन्स था और इनके सारे आज आज इनके ही कपड़े थे। और ये नमिता आ गई थी कपड़ा लेने के लिए, अपना कपड़ा लेने के लिए, और वही आप लोगों से हेलो कर रही थी। तो हम सब वो कपड़ा उठा रही थी और मैं कपड़ा डाल रही थी। और आरोही से भी खे मतलब आरोही तो खेल ही रही है, जब जहाँ मैं होती हूँ तहाँ आरोही आर्यन होते हैं, और आर्यन हेल्प कर रहा है मेरी, वो कपड़े ला ला के दे रहा था, मैं बोल रही थी कि ले आके दो, जहाँ पे धो के मैंने ऊपर ही रखा था। और और आज कपड़ा ना मैंने छत पे ही धोया था क्योंकि बहुत सारा कपड़ा हो कपड़ा हो गया था। और इनके जो कपड़े हैं ना बड़ा बड़ा मतलब जीन्स वगैरह, तो ये बाथरूम में धोने में नहीं बनता है, ब्रश मारने में नहीं बनता है, तो इसीलिए छत पे ही धो लिया था आज।
तो आज, आज का ब्लॉग मैं यहीं पे समाप्त करती हूँ। अब मैं थोड़ा सा आराम करूँगी और <laughs> बालों का यही हाल है क्योंकि मैं, मैंने बिल्कुल भी रेस्ट नहीं किया है, तो इसीलिए। और इस ब्लॉग को मैं ज़्यादा कंटिन्यू नहीं कर पाऊँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा लेंथी फैन चल रहा है ना, तो फैन चल रहा था इसलिए ऑफ कर दिया क्योंकि आवाज़ क्लियर नहीं आती है ना, इसलिए। तो आज का ब्लॉग मैं यहीं पे समाप्त करती हूँ। एक बार फिर से आप सभी माओ को मेरे तरफ से HAPPY MOTHER'S DAY, और मिलती हूँ मैं एक नए ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।